आदरणीय किसान भाइयों, इन पंजाब शुगर मिल में आपका बहुत बहुत स्वागत। आइए हम गन्ना प्लाट निरीक्षण में ये गन्ना प्रजाति सी ओ बी एस आई आठ हज़ार पाँच है, तीसरी साल का खुड़वा है ये। ये इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम एक आ गई थी। इसमें जिसको आप बोलते हैं क्या, किरजुआ किरजुआ बोलते हैं, वैसे उसको वो बीमारी है ब्लैक स्मट।
हाँ क्रंच हुआ हाँ। ब्लैक इसमें हाँ ब्लैक ही तो होती है वो।
ब्लैक स्मट है, वो फंगल डिजीज है, फंगस के द्वारा फैलता है।
जी।
इस प्लाट में कहीं कहीं थोड़ा थोड़ा लग गया था, तो ये नादरा में श्री राजेश रघुवंशी जी का है, तो इनको ट्रीटमेंट हमने बताया था कि कॉपर ऑक्सीक्लोराइड पाउडर या कार्बन डाइऑक्साइड 500 ग्राम एक बोरी यूरिया के साथ मिला के आप डाल दीजिए।
हाँ। कार्बन।
देखिए वैसे फंगल डिजीज है, फंगस डिजीज तो जिस पौधे में लग गया है उसका सबसे अच्छा इलाज है कि उसको बीच में जहां लगा हुआ है उसको काट करके आप हटा दीजिए। देखिए ये कटाई भी इसकी चल रही है, देखिए इसमें बीच में आपने काटा, बीच में आपने काटा इसको, कटाई इसकी चल रही है और संक्रमित भाग को काट करके ये उस पत्ती को घर उठा ले जा रहे हैं।
जी।
चारे में पशुओं को खिला देंगे, कोई दिक्कत नहीं है।
जी।
हाँ, अब ये है कि इसमें जो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 500 ग्राम या कार्बेंडाजिम ये 500 ग्राम एक बोरी यूरिया के साथ मिला करके इसमें डाला गया है। उससे आपको फ़ायदा ये मिलेगा कि जिस पौधे में लग गया है उसको तो काट के आप हटा दीजिए, इसका आगे विस्तार नहीं होगा, मतलब आगे ये बीमारी फिर नहीं लगेगी।
बीमारी नहीं लगी।
आपने जब से वो पाउडर डाला आगे नए पौधे में नहीं, दूसरे पौधे में नहीं लगा, तो दूसरे पौधे में नहीं लगेगा।
दूसरे पौधे में नहीं आई।
अगर आपके खेत में इस तरह की कोई प्रॉब्लम हो या ये ब्लैक स्मट की बीमारी हो या ये जिसको आप किरजुआ कहते हैं देसी भाषा में, अगर ऐसा हो तो वो संक्रमित पौधे को आप काट दीजिए, संक्रमित भाग को, और उसको चारे में पशु को खिला दीजिए और कार्बेंडाजिम या कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 500 ग्राम एक बोरी यूरिया के साथ आप प्रयोग करिए। इस प्लाट में किया गया है, आगे वो बीमारी नहीं बढ़ी और गन्ना भी अच्छा हो गया। ये तीसरी साल का खुड़वा है, अच्छा है गन्ना, ये भी अच्छा है, काफ़ी अच्छा बिका।
जी तीसरी साल का।
कब कटा था ये गन्ना आपका?
ये भी लगभग वही लास्ट जनवरी।
अच्छा, लास्ट जनवरी में कटा था। नहीं, गन्ना अच्छा है, बड़ी खेती आपने अच्छी किया। देखिए क्या है, प्रति एकड़ पैदावार बढ़ाने की कोशिश करिए, ज़्यादा से ज़्यादा जब पैदावार लेंगे समय पे जुताई, इसमें भी जुताई आपने किया होगा।
हाँ जुताई।
हाँ, तो ये हर प्लाट में कम से कम दो बार तीन बार जुताई किए हैं। जुताई करने से इनका गन्ना अच्छा है और बहुत बढ़िया खेती आपने किया है। आपको।